हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आप सभी को maulvi Political science के सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराने वाली हूँ। इससे पहले जितने भी पार्ट आए थे, यानी कि तीन पार्ट और मैं कराई थी political science का, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराई थी, यानी कि मारूजी सवालात कराई थी। और आज इस वीडियो में सब्जेक्टिव क्वेश्चन आप सभी को देखने को मिलेंगे। कुछ क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट मैं करा दूंगी और कुछ क्वेश्चन जो बता दूंगी आप लोग खुद से पढ़ लेंगे, ठीक है। और उसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सभी सिंपली वहाँ से ज्वाइन कर लेंगे टेलीग्राम चैनल को और वहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं किसी भी सब्जेक्ट का। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करती हूँ। तो यहाँ पे आपसे भी देखिए, यहाँ पे जितने क्वेश्चन है सबके सब शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, यानी कि मुख्तसर सवालात मा जवाबात है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, सवाल नंबर वन, दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका की ख़ारजा पॉलिसी के दो ख़ास उसूल बताइए। तो यहाँ पे आप सभी आंसर देखिए, यानी कि जवाब देखिए इस क्वेश्चन का। दूसरी आलमी जंग के बाद रियासताए मुत्तहिदा अमेरिका की ख़ारजा पॉलिसी की बुनियाद पर आज़ाद दुनिया की हिफाजत और इस्तेमारियत की अशाअत पर पाबंदी, यही दो उसूल थे। दो फराद उसूल, दो फराद उसूल का नाम भी मालूम होना चाहिए। मार्शल मंसूबा, मार्शल मंसूबा, ठीक है, एक ये है और दूसरा है आइजन हावर उसूल, इसी पॉलिसी के नताइज हैं। तो ये दोनों के नाम आप लोगों को मालूम होना ज़रूरी है। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू, सर्द जंग क्या है, ठीक है, सर्द जंग क्या है, जवाब देखें। सर्द जंग से मेरी मुराद उस सूरत हाल से है जब दो या दो से ज़्यादा ममालिक, यानी कि दो या दो से ज़्यादा कंट्री के दरमियान माहौल इश्तिआल अंगेज़ और टकराव वाला हो, लेकिन हकीकी तौर से कोई जंग नहीं हो रही हो। दूसरी आलमी जंग के बाद सोवियत रूस अमेरिका के बाद दूसरी बड़ी ताकत बनकर उभरा। हालांकि जंग के दौरान इंग्लैंड, अमेरिका और रूस ने मिलकर फाशिस्ट ताकतों को हराया था, लेकिन जंग के बाद उनमें टकराव और तनाव बढ़ने लगे और उनके बाहमी ताल्लुकात ख़राब होने लगे। उसी सूरत हाल को सर्द जंग के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों को मालूम चल गया होगा सर्द जंग क्या होता है। फिर देखिए दूसरा क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन नंबर थ्री, दूसरी दुनिया के ज़वाल का मफ़हूम मुख्तसर में बताएं, ठीक है। तो यहाँ पे आप सभी देखिए जवाब यानी कि आंसर है इसका, सोवियत रूस के ख़ेमे में शामिल मशरक़ी यूरोप के आठ ममालिक यानी कि आठ कंट्री ने एक एक करके अवामी मुज़ाहिरों को देखकर अपनी इश्तराकी हुकूमत को बदल डाला। सर्द जंग के ख़ात्मे के वक्त सोवियत रूस को ये सबसे खामोशी से देखने पर मजबूर होना पड़ा। ऐसे किसी फ़ौजी मजबूर की वजह से नहीं बल्कि अवामुन्नास की इज्तिमाई का रवैया के दबाव की वजह से हुआ, ठीक है। आखिर में खुद सोवियत रूस का ज़वाल हो गया, ठीक है। तो यह था इस क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन यहाँ पे क्या है, जवाहरलाल नेहरू कौन थे, ठीक है। और इसी में एक सवाल और है, आलमी रहनुमा के शक्ल में उनके किरदार से मुतालिक चंद निकात पर रोशनी डालिए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग जानेंगे जवाहरलाल नेहरू कौन थे। तो यहाँ पे आप सभी को मालूम होगा कि हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे, यानी कि फ़र्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे जवाहरलाल नेहरू। क्लियर। तो क्वेश्चन का आंसर आप लोग देखिए यहाँ पे जवाब, जवाहरलाल नेहरू 1889 से 1864 आज़ाद हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म थे, यानी कि इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे अठारह सौ एटीन एटी नाइन से 1964 तक, ठीक है। वो आलमी अमन के सफ़ीर की शक्ल में भी मशहूर हैं। उन्होंने अफ्रीकी एशियाई इत्तेहाद, नौआबादियात कारी और अदम के लिए कोशिशें की और आलमी अमन के लिए पुरअमन और अमदाद बाहमी की वकालत की, ठीक है। तो ये थे इस क्वेश्चन। फिर यहाँ पे आप सभी क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, जमाल अब्दुल नासिर कौन थे? बैनुल अक़वामी सतह पर उनके किरदार की इब्तदाई निकात पर रोशनी डालिए। तो सबसे पहले आप लोगों को बताना है जमाल अब्दुल निसार कौन थे, तो कौन थे, नासिर कौन थे, ठीक है, निसार नहीं नासिर कौन थे। तो जमाल अब्दुल नासिर उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अठारह, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटी नाइन ईस्वी तक मिस्र के कामयाब हुक्मरान थे। वह अरब कौमियत, समाजवाद और तौसी पसंदी की मुखालफत के लिए पाबंद अहद थे। उन्होंने सबसे पहले सुएज़ नहर को कौमिया लिया, जिसकी वजह से नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आलमी सतह पर टकराव हुआ था, ठीक है। तो ये था इस क्वेश्चन का आंसर। फिर देखिए next question, question number six, Sukarno कौन थे, ठीक है, सुकार्नो कौन थे, उनका मुख्तसर तारीफ पेश कीजिए। तो जवाब होगा सुकार्नो इंडोनेशिया के पहले सदर 1945 से पैंसठ तक थे, ठीक है। उन्होंने मुल्क की तहरीक आज़ादी को एक कामयाब क़यादत अता किया था। वह समाजवाद और तौसी पसंदी की मुखालफत के लिए पाबंद अहद थे, ठीक है। बाडिंग इजलास के मुंतज़िम व मुहर्रिक वही थे। एक फ़ौजी बगावत में उनका तख्त पलट हो गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग समझ में आ गया। फिर क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका एक अजीम ताकत बनकर उभरा, कोई दो वजह बयान कीजिए, ठीक है। तो दो रीज़न, यहाँ पे दो रीज़न एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ पे सबसे पहला रीज़न क्या था, अमेरिका के ज़रिया जापान के खिलाफ आइटम बम के इस्तेमाल से दुनिया भर में उसका रौब व दबा में कायम हो गया, ठीक है, कायम हो गया, ठीक है। फिर दूसरा रीज़न आप लोग देखिए, तो पहला रीज़न हो गया। दूसरा रीज़न क्या था, जंग के दौरान और जंग के बाद में अमेरिका के बरामद में इजाफा हो गया और वह दुनिया का सबसे बड़ा मुआशी ताकत बन गया था। तो ये दोनों रीज़न थे, दोनों रीज़न आप लोगों को मालूम होना चाहिए, जो कि मैं आप लोग को बता दी हूँ। फिर एक क्वेश्चन यहाँ पे आप लोग देखिए, आठ नंबर यहाँ पे क्वेश्चन है, पहला गैर जानिबदार इजलास कहाँ हुआ था, ठीक है, इजलास कहाँ हुआ था, इजलास कहाँ हुआ था, ठीक है, जानिबदार इजलास कहाँ हुआ था, तो वह कौन सी तीन बातों का नतीजा था। तो सबसे पहले आप लोग जा, जानिए कि कहाँ हुआ था, ठीक है। तो पहला गैर जानिबदार इजलास 1961 में हुआ था और कहाँ पे हुआ था, तो बेलग्राद में हुआ था, ठीक है। कहाँ पे हुआ था, तो यहाँ पे आप लोग कब हुआ था, तो यहाँ पे देखिए 1961, ये ऑब्जेक्टिव में पूछा जा सकता है। पहला गैर जानिबदार इजलास कहाँ हुआ था, ऑप्शन रहेगा 1961, ऑप्शन रहेगा 1962, ऑप्शन रह सकता है 1960, 1963। ये चार ऑप्शन दे दिएंगे तो आप लोगों को मालूम होना चाहिए पहला गैर जानिबदार इजलास हुआ था 1961 में, ठीक है। तो फिर दूसरा उसी में एक और क्वेश्चन था ना, वह कौन सी तीन बातों का नतीजा था, तो कौन सी तीन बातों का नतीजा था, तो यहाँ पे देखिए ये गैर जानिबदार इजलास कम अज़ कम दर्ज ज़ैल तीन बातों का नतीजा था। सबसे पहला क्या था, तो हिंदुस्तान मिस्र यूगोस्लाविया और दूसरा वही में है इंडोनेशिया और घाना के पांच ममालिक यानी कि पांच कंट्री के दरमियान ताविन था, ठीक है। और ये तो पहला रीज़न हो गया। फिर दूसरा क्या था, सर्द जंग के इशाअत और उसके बढ़ते हुए दायरे को रोकना, ठीक है, ये था दूसरा। फिर तीसरा क्या रीज़न था, तो यहाँ पे देखिए बैनुल अक़वामी अफ़क़ पर कई नए आज़ाद अफ्रीकी ममालिक का ड्रामाई नमूद हो चुका था, ठीक है। 1961 तक नए अफ्रीकी ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा की मेंबरी हासिल कर चुके थे। तो यही तीन रीजंस थे, ठीक है। तो ये तीनों के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए था, जो कि मैं आप लोगों को बता दी। फिर यहाँ पे आप लोग क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन यहाँ पे बर्लिन की दीवार की तामीर और इन्हदाम किस तरह एक तारीखी हादसा कहलाते हैं, तो ये आप लोग जान लीजिए। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आप लोगों को बता दूंगी, जिसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पे मिलने वाला है, और चैनल आप लोग कहाँ से ज्वाइन करेंगे तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्लियर? तो जवाब देखिए, आंसर देखिए, सर्द जंग के सबसे मुतहर्रिक दौर में बर्लिन की दीवार 1961 में तामीर की गई थी, ठीक है। और ये दीवार सर्द जंग की सबसे बड़ी अलामत थी, ठीक है। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए था। और 1989 में मशरकी जर्मनी के अवाम नास ने उस दीवार को मुनहदम कर दिया था, ठीक है। तो कब किया था, तो 1989 में, ये चीज़ आप लोग को मालूम होना चाहिए। उस ड्रामाई वाक़या के बाद और भी ड्रामाई और तारीख़ी वाक़यात सामने आए, जिसका नतीजा दूसरे दूसरी दुनिया के ज़वाल और सर्द जंग के ख़ात्मा की शक्ल में हुआ। दूसरी आलमी जंग के बाद तकसीम हो चुके जर्मनी का अब इत्तेहाद हो गया है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को मालूम होना चाहिए। ये कुछ नौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि मैं आप लोग को पूरा एक्सप्लेन एक्सप्लेनेशन के साथ बता दी हूँ, और आप लोग को ये चीज़ पढ़ने की ज़रूरत भी नहीं है। कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोग को पढ़ने होंगे, दस क्वेश्चन अभी और मैं आप लोग को बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर आप लोग क्वेश्चन देख सकते हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क़ुत्बी निज़ाम का मफ़हूम वाज़ेह कीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को पढ़ना है, इन सभी का पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाला है, इधर उधर भटकने की जरूरत भी नहीं है, सारा कुछ आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा। क्वेश्चन है, आंसर भी है साथ में, ये सब कुछ आप लोग पढ़ लेंगे। क्लियर? तो ये सारा कुछ मैं टेलीग्राम पे अपडेट कर देती हूँ और वहाँ से आप लोग ज्वाइन करके डाउनलोड कर लेंगे पीडीएफ। तो उम्मीद करती हूँ आप सभी को समझ में आया होगा। अगर आप लोग को अगर कुछ समझ में नहीं आया होगा तो आप लोग कमेंट करेंगे, मैं बता दूंगी। अगर आप लोग कहीं के पे लगे कि हाँ मैं जल्दी बोल रही हूँ तो आप सभी वीडियो को थोड़ा सा स्पीड वीडियो का कम कर लेंगे और वहाँ से सही से समझ लेंगे, ठीक है। तो फिर मिलती हूँ दूसरे वीडियो में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।